हेलो दोस्तों, ये क्विक इमरजेंसी अपडेट है क्योंकि मुझे पता है नया महीना शुरू हो गया है और bitcoin और cryptocurrency market यहाँ अच्छा नहीं कर रही है। लेकिन दो दिन पहले bitcoin सत्तर हज़ार डॉलर को छू गया था और उसके बाद रातों रात ऐसा क्या हो गया कि इस टाइम पे sixty three thousand, sixty four thousand dollars को यहाँ टेस्ट कर रहा है। लेकिन अगर आप हमारी वीडियोस देखते हो और शॉर्ट टर्म की बात करते हैं तो हमने अक्सर आपसे एक बात बोली है, लाइनों पे ट्रेड करो, कहाँ रेजिस्टेंस है कहाँ सपोर्ट है उसका एक आइडिया लग जाएगा। और यही जो अभी आपको चार्ट दिख रहा है, हमने आपको बोला था एक चैनल के अंदर bitcoin यहाँ ट्रेड कर रहा है। जब बॉटम पे यहाँ से बाउंस बैक किया तो रेजिस्टेंस भी तो मिलेगी। सत्तर हजार डॉलर पे उसी चैनल का टॉप था, वहां से रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। और यहाँ पर फिलहाल क्या सपोर्ट है इसके बारे में इस वीडियो के अंदर हम आपको समझाने वाले हैं। और यहाँ पर हमें परेशान होना चाहिए या घबराना चाहिए? बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए, बिल्कुल नहीं परेशान होना चाहिए, क्योंकि ये सब टेम्परेरी होता है और इसके पीछे की न्यूज़ क्या है वो आपको समझना पड़ेगा। और क्यों MARKET के अंदर हमें क्रैश देखने को मिल रहा है, क्या एक्चुअल में न्यूज़ के बेस पे क्रैश है या यहाँ पर हमें जो है कहीं ना कहीं औने पौने दामों में हमारे से माल खरीदने की या लूटने की कोशिश हो रही है। क्योंकि मैनिपुलेशन आपको पता है bitcoin और cryptocurrency के अंदर बहुत ज़्यादा चलती है और हम देख नहीं पाते हैं। हमें ये दिख रहा है सत्तर हज़ार से sixty three, sixty four thousand, छः सात हज़ार डॉलर टूट गया, लेकिन इसके पीछे की न्यूज़ क्या है उसको हमने नहीं समझा। और शॉर्ट टर्म में हो, लाइंस चार्ट्स हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं तो टेंशन क्यों लेना। और लॉन्ग टर्म में हो तो यहाँ पे जब आपको पता है ये मैनिपुलेटर्स खेल कर रहे हैं, bitcoin ETF वाले लाखों bitcoin लेके बैठे हुए हैं, और यहाँ पर सारी चीज़ें जब आप समझने के बाद में भी ना समझो तो भैया इसके लिए तो कोई इलाज नहीं है। तो इसका इलाज तो नहीं है, लेकिन हम आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं जिससे आप थोड़ा सा बेटर फील कर सको और चीज़ों को और ट्रांसपेरेंट तरीके से देख सको। तो वो इस वीडियो के अंदर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और यहाँ पर अगस्त का महीना शुरू हो गया है, पांच कॉइन भी आपके साथ शेयर करेंगे। और मज़े की बात है MARKET डिप में है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, एक अच्छे लेवल पे हमें वो कॉइन मिल रहे हैं, टॉप कॉइन्स मिल रहे हैं अगस्त महीने के लिए जो 20-50% तो कभी भी देखे जा सकते हैं। और लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में देखते हो तो मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का भी पोटेंशियल रखते हैं। और Wazirx की क्या अपडेट निकल के आ रही है उसके बारे में भी इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सिचुएशन कैसी भी हो हम आपका साथ दे रहे हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा। मुझे पता है ये टफ टाइम है, बड़ा मुश्किल होता है चीज़ों को समझना और bitcoin को होल्ड करना। जब पैसा ऊपर नीचे होता दिखता है दिल की धड़कनें बढ़ती हैं, लेकिन अगर आप ये चीज़ों को पार कर जाओगे तो अगला एक साल जो तीन साल आपने झेले हैं उसका असली फल जो है, अभी तक तो तीन साल में आपने पेड़ उगाया, बीज डाला, पेड़ उगाया, खाद दी, पानी दी, अपना टाइम दिया, पसीना दिया, टेंशन दी, मेंटल पेन दिया, फैमिली प्रेशर झेला, रातों की नींद गंवाई।
लेकिन अगला एक साल थोड़ा ये झेल लिया ना तो आपको फल मिलने का टाइम है। ऐसा अगर हिस्ट्री को देखते हैं, bitcoin के साइकिल को देखते हैं जो चार साल में पहिया घूमता है तो दिखता है। तो चीज़ों को समझो, थोड़ा पेशेंस यहाँ दिखाने की कोशिश करो। लेकिन bitcoin के अंदर कल हुआ क्या जिसकी वजह से हमें प्रेशर देखने को मिल रहा है। हम सबको पता है वीकेंड पे डोनाल्ड ट्रंप ने एक हाई बना बनाई थी और bitcoin सत्तर हज़ार डॉलर वीक शुरू होते ही दिखा, मंडे को दिखा। लेकिन उसके बाद यूएसए की गवर्नमेंट ने bitcoin जो उनके पास हैं उसमें से तीस हज़ार bitcoin एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट में ट्रांसफर किए, सेल नहीं करे। लेकिन इसकी वजह से MARKET के अंदर मैनिपुलेटर्स ने खेल करना शुरू कर दिया। एलॉन मस्क ने भी साथ नहीं दिया। एलॉन मस्क ने भी bitcoin के जो लोगो था हैशटैग के बाद में तो ट्विटर पे वो रिमूव कर दिया या इमोजीज हटा दी। और एलॉन मस्क की स्टेटमेंट नेगेटिव निकल के आई कि हम मैं bitcoin को लेके ज़्यादा सीरियस नहीं हूँ। तो इसकी वजह से भी कहीं ना कहीं MARKET में प्रेशर देखने को मिला। ये तो थी पुरानी बात। दो बड़ी बात जो निकल के आई है उसमें से पहला है मेटगॉक्स, जिसने बिटगो एक और जिस जो कह लीजिए एक्सचेंज है जिसके थ्रू वो जो यूजर्स हैं जो जिनको डिस्ट्रीब्यूट करने हैं bitcoin मेटगॉक्स वाले ने, तो उसको वहां पे लगभग तैंतीस हजार bitcoin उन्होंने ट्रांसफर किए। और इसकी वजह से भी ये एंटिसिपेट करने को होने लगा कि कल को ये भी जब डिस्ट्रीब्यूट करेगा तो सेलिंग प्रेशर आएगा और एक लॉजिकल सी बात है, और इसकी वजह से यहाँ पे MARKET के अंदर फिलहाल प्रेशर देखने को मिल रहा है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात है वो है फेड। इसमें हमें कहीं ना कहीं मैनिपुलेशन ज़्यादा लगती है, क्योंकि कल जैसा कि हमने वीडियो के अंदर आपको बताया था एफओएमसी की मीटिंग होनी है और वहां इंटरेस्ट रेट कट होगा नहीं होगा उसका डिसीजन लिया जाएगा। और वही हुआ कि उन्होंने कुछ भी नहीं बढ़ाया, ना हाइक किया ना कट किया, अनचेंज रखा, यानी कि 5.25 से 5.5% वैसे का वैसा रखा। एक्सपेक्टेड था 5% की वो बढ़ा सकते हैं। यूएसए की MARKET, इंटरनेशनल MARKET, सबको ये पता था कि यहाँ पे इंटरेस्ट रेट शायद वो चेंज नहीं करेंगे, कट नहीं करेंगे, तो उसको एंटिसिपेट करके इंटरनेशनल MARKET, यूएसए की MARKET दो दो तीन तीन परसेंट बढ़ गई। लेकिन यहाँ पर bitcoin के अंदर ऐसा क्या हुआ, क्योंकि अल्टीमेटली देखें तो उसको तो पॉजिटिव रिएक्ट करना चाहिए था या न्यूट्रल रहना चाहिए था या वोलेटाइल होना था, थोड़ा बहुत रहना था, लेकिन जो मैनिपुलेटर्स होते हैं उन्होंने यहाँ पे खेल कर दिया और फिलहाल यहाँ पर उसकी वजह से हमें प्रेशर देखने को मिल रहा है। फेड की मीटिंग के अंदर या मिस्टर पॉवेल जो कि चेयरपर्सन है उनकी तरफ से एक जो बड़ी स्टेटमेंट निकल के आई है, आपको सितंबर के अंदर इंटरेस्ट रेट कट होते दिख सकते हैं। और अगर ऐसा होगा, जब यूएसए की MARKET अच्छा कर रही है, यूरोपियन MARKET ने इसको पॉजिटिवली लिया, तो cryptocurrency को ऐसा क्या हुआ, ये क्यों नेगेटिव ले रही है, हमें बात समझ नहीं आई। तो फिर जब हम थोड़ा डीप में जाते हैं तो समझ में आते हैं कि भैया cryptocurrency market के अंदर मैन्युपुलेटर्स ज़्यादा हावी होते हैं और मैन्युपुलेटर्स ज़्यादा फोकस करते हैं कैसे आपसे ओने पौने दामों में bitcoin खरीदा जाए। और ये बात छुपी नहीं है, जब 55,000 डॉलर्स के आसपास आया था, 55 से 60 हज़ार।
डॉलर के बीच में इन्होंने तीन लाख bitcoin से ज़्यादा बटोरे। तो ये यही कोशिश करते हैं। और ब्लैक रॉक को जब भी मैं देखता हूं तो उसको ऐसा क्या पता है जो हमें नहीं पता है, लगातार उसके ईटीएफ में बाइंग ही देखने को मिल रही है। अगर bitcoin ETF की फ्लो की बात करते हैं, इनफ्लो की, कल नेगेटिव था लेकिन ब्लैक रॉक फिर भी खरीदे जा रहा था। तो ये कहीं ना कहीं एक सिग्नल दे रहा है कि जब लाखों bitcoin खरीदे जा रहे हैं तो शॉर्ट टर्म में ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, लॉन्ग टर्म के हिसाब से हमें परेशान नहीं होना है। लेकिन शॉर्ट टर्म में हमें charts को फोकस करना है। और ये चार्ट जो अभी आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूं, ये हमने आज नहीं बनाया, पिछले 15-20 दिन आपके लिए, पिछले एक महीने से ये चार्ट शेयर कर रहे हैं। 200 डे मूविंग एवरेज को जब इसने ब्रेकआउट किया तो हमने 64 65,000 डॉलर्स देखा, वहां पे 50 और 100 डे मूविंग एवरेज की रट गया, मुझे तो चार्ट भी देखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद चैनल का टॉप 70,000 डॉलर्स के आसपास आ रहा था, वहां उसने रेजिस्टेंस फेस करी और फिर वहां से रिजेक्ट होके अभी जो ये ग्रीन लाइन आपको या व्हाइट लाइन का जो जोन है 50 100 डे मूविंग एवरेज का, वो इसके लिए सपोर्ट जोन है। और आप कह लीजिए 63,200 100 डॉलर फिलहाल इसके लिए 50 डे मूविंग एवरेज सपोर्ट है। जब से 53,000 से इसने 50 डे मूविंग एवरेज को ब्रेकआउट किया है, उसके बाद यहाँ इसके नीचे क्लोज नहीं किया है, तो फिलहाल के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। और बुरे हालात में अगर यहाँ नहीं टिकता है तो 200 डे मूविंग एवरेज जो गदाधारी भीम है इस टाइम पे 61,000 डॉलर्स के आसपास आ रहा है, वो फिलहाल इसके लिए सपोर्ट निकल के आता है। तो जब आपको लाइनें पता है तो परेशान क्यों हो रहे हो, नहीं पता है तो ये वीडियो देख लो, charts को सीख लो, इन सारी चीज़ों को सीखोगे। और यहाँ से जैसा पिछली बार 50 डे मूविंग एवरेज से बाउंस बैक कर गया था, पूरे चांसेस है यहाँ से बाउंस बैक करता दिखेगा और बाउंस बैक करेगा तो फिर आपको पता ही है चैनल का टॉप या आप कह लीजिए previous all time high 69,000 dollars, वो इसके लिए रेजिस्टेंस अभी फिलहाल के लिए बन सकता है या बनने वाला है। तो ये चल रहा है bitcoin को लेके या आप कह लीजिए cryptocurrency market को लेके। अब आपको जब पता है शॉर्ट टर्म में लाइंस पे ट्रेड करना है तो ये लेवल्स हैं, लॉन्ग टर्म में आपको पता है जब इतना माल खेला खेला जा रहा है और एडॉप्शन बढ़ रही है तो परेशान क्यों होना। परेशान वो लोग होते हैं जो पूरी जमा पूंजी लगा देते हैं। अब आपने लगाया ही पाँच से दस परसेंट होगा अपने पोर्टफोलियो को कि रातों की नींद खराब होगी। रातों की नींद खराब किसकी होती है? जिसने भैया एक पेड़ उगाने के लिए सारे के सारे अपनी जमा पूंजी रख दी और पेड़ ही सूख गया तो परेशान होगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर स्ट्रेटेजिकली स्मार्ट तरीके से करोगे तो यहाँ पे परेशान क्यों होगे। और पोर्टफोलियो का पाँच दस परसेंट बीस परसेंट का एक्सपोजर है तो रातों की नींद खराब नहीं होगी। ना अपनी करो ना अपने फैमिली मेम्बर्स की करो। लेकिन हम तो उल्टा करते हैं ना, हमें तो फन्ने खां बनने की आदत होती है। जहाँ हमें काम पाँच से दस परसेंट पे करना चाहिए, बीस परसेंट पे, हम वहाँ सौ परसेंट लगा देते हैं। तो ये समझदारी नहीं है। cryptocurrency जो है एक टूल है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, जैसे दूसरी cryptocurrency दूसरे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एफडी हो गया, प्रॉपर्टी हो गया, स्टॉक MARKET हो गया, म्यूचुअल फंड हो गया। एक फाइनेंशियल टूल है जिसको सही से इस्तेमाल करोगे तो यहाँ किस्मत बदली जा सकती है, लेकिन गलत तरीके से करोगे तो रातों की नींद खराब खुद की करोगे, परेशान खुद को भी करोगे, अपनी फैमिली को भी करोगे और यहाँ पर घूम फिर के औने पौने दामों में ये जो मैनिपुलेटर्स हैं, बिग वेल्स हैं, इनको अपना माल देते रहोगे और फिर बाद में cryptocurrency की बुराई करोगे। अगर आपको हमारी बातें समझ में आ रही हैं, आपको मेरी बातें तो समझ में आ रही हैं, समझ में आ रही है ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ दो हमारा भी, और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। अब यहाँ पे पांच कॉइन की भी मैं बात कर लेता हूँ और पांच कॉइन में से सबसे पहले कॉइन की बात करता हूँ। अच्छे रेट पे सारे कॉइन्स मिल रहे हैं और मैं Wazirx की और अगस्त के डाटा की भी बात, चलो पहले अगस्त के डाटा की बात कर लेता हूँ। अगस्त का डाटा अगर पिछले 11 साल का डाटा लेते हैं तो यहाँ पर चार बार ये पॉजिटिव के अंदर रहा है। तो और पिछले अगर एक साल का या पिछले छः महीने का देखते हैं, जो भी पिछले सालों में हुआ है उसका उल्टा हो रहा है। तो उम्मीद है कि अगस्त में जैसे हालात बन रहे हैं आने वाले टाइम के अंदर अच्छा होता दिख सकता है। अगस्त नहीं तो सितंबर से ही, तो अगले एक दो महीने की और बात है। तो फिलहाल टेंशन नहीं लेना है, चीज़ों को समझना है और ज़्यादा भी नहीं, पाँच दस परसेंट ऊपर नीचे होने की गुंजाइश होती है अगस्त के अंदर भी। तो अगर नीचे करेक्शन भी होती है तो इससे ज़्यादा की उम्मीद मत रखिएगा। और आपको पता है इंपॉर्टेंट लेवल है तो एंट्रियां बना लीजिएगा, सिंपल है, इससे भी इससे ज़्यादा सिंपल कोई चीज़ हो सकती है क्या। लेकिन अगर मैं Wazirx की बात करता हूँ, यहाँ पर अभी एक चीज़ निकल के आ रही है, इंफॉर्मेशन MARKET के अंदर फ्लोट हो रही है कि ईडी जो है यहाँ पर Wazirx को लेके जो है Wazirx के, के पास में ईडी के भी 90-93 करोड़ के bitcoin हैं जो उन्होंने सीज़ किए थे, जो इलीगल तरीके से कई लोगों ने यहाँ पे कमाए थे, उसको सीज़ किया। अब Wazirx पे उन्होंने रखे हुए हैं। अभी Wazirx की तरफ से ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं आई है या कोई डिस्क्लोजर ईडी की तरफ से भी नहीं है कि कितना फंड है क्या है। लेकिन अगर ये भी है तो कहीं ना कहीं सीरियस बात है। हम तो चाहते हैं गवर्नमेंट एजेंसीज इसके अंदर इन्वॉल्व हों और ताकि और ज़्यादा ट्रांसपेरेंट चीज़ें हों। लेकिन अगर गवर्नमेंट का भी अगर ऐसा है जो सीज़ किया हुआ पैसा भी वहाँ पे अगर हैक हुआ है तो कहीं ना कहीं बहुत सीरियस बात तो ये है ही। लेकिन अगर Wazirx की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं है, Wazirx की तरफ से वही है कि वोटिंग उन्होंने कराई है, लेकिन उन्होंने फाइनली जब वोटिंग की तरफ से पता चला कि भैया लोग नाराज़ हो रहे हैं तो उन्होंने कहा है कि वो चीज़ फाइनल नहीं है, वो सिर्फ हम फीडबैक ले रहे हैं और आने वाले टाइम के अंदर लोगों से और फीडबैक लेंगे और फिर फाइनली कुछ डिसाइड करेंगे यहाँ पे करना है तो कर, क्या करना है। और यहाँ पर ये चीज़ फिक्स नहीं है कि पचपन परसेंट ही देंगे, आपको ट्रेडिंग करनी है, नहीं तो पहली प्रायोरिटी नहीं देंगे, सेकंड प्रायोरिटी। तो फिलहाल सब कुछ इनिशियल स्टेज पे है और यहाँ पर जो है आने वाले टाइम के अंदर ये तो पता चलता है कि सौ रुपये में से पचपन रुपये तो कहीं ना कहीं आपको जल्दी ही मिलते दिख सकते हैं। लेकिन पैंतालीस रुपये की रिकवरी कैसे होगी उसके लिए एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। रूमर है, अभी कंफर्म नहीं है कि हो सकता है बाइनेंस जो है Wazirx को एक्वायर करता दिखे, क्योंकि Wazirx की तरफ से ये भी बोला गया था कि कई लोगों से वो बात कर रहे हैं पार्टनरशिप हो सके या कोई उनकी जो है चीज़ों को ले सके। तो अगर बाइनेंस लेता है, क्योंकि बाइनेंस के लिए 200-300 मिलियन डॉलर कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो यहाँ पर एक बड़ा यूज़र बेस उसको मिल सकता है और लोगों की रिकवरी हो जाए, उससे बड़ी बात क्या। जो भी अपडेट आएगी हम करने की कोशिश करेंगे। हमें पता है जो Wazirx के यूज़र्स हैं जिनकी अपनी जमा पूंजी यहाँ पे लगा के रखी हुई है वो बहुत परेशान हैं। लेकिन दोस्तों थोड़ा टाइम दो Wazirx को भी, उम्मीद है रास्ते खुलेंगे और हैकर्स अगर वापस कर दें या कुछ चैनल खुल जाएं ऐसे तो बात ही क्या। बाकी हम आपके साथ हैं, जो भी अपडेट आएगी वो करने की कोशिश करेंगे, इसलिए कहना है चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इंस्टेंट अपडेट आपको मिलती रहे। अगर मैं बात करता हूं अगस्त के महीने के अंदर पांच कॉइन की, पांच कॉइन में से सबसे पहले कॉइन की बात करता हूं। अच्छी बात क्या है, डिप की वजह से सारे कॉइन्स हमें अच्छे रेट पे मिल रहे हैं और उसमें से पहला कॉइन है आर्बिट्रम। 0.6 डॉलर के आसपास ये आ गया है। अगर यहाँ एंट्री मिलती है, एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है और 0.065 डॉलर के नीचे जितना मिल रहा है माल लेके आप चल सकते हो। इमीडिएट इसको रेजिस्टेंस 0.75 डॉलर है और उसके बाद 0.9 डॉलर है, 50 डे मूविंग एवरेज और 100 डे मूविंग एवरेज। लेकिन अगर 20-50% तो ये अगस्त में देखे जा सकता है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के लिए इस बुल रन के पीक की बात करते हैं तो 10-15x का भी ये पोटेंशियल रखता है। इस कॉइन पे नजर बना के रखिएगा। दूसरे कॉइन की बात करता हूँ टोन। दूसरे कॉइन की तरह ये नहीं टूटा और जिसके हिसाब से इसका यूज केस बढ़ता जा रहा है और एडॉप्शन हो रही है, आने वाले टाइम के अंदर ये अच्छा करता दिख सकता है, मल्टीपल टाइम रिटर्न देता दिख सकता है। अगर इमीडिएट रेजिस्टेंस 100 डे मूविंग एवरेज लगभग 6.8 पे इस पे रेजिस्टेंस है और उसके बाद 7.3 डॉलर तक ये इसके टारगेट हो सकते हैं। लेकिन अगर इसके ऊपर जाता है तो ये भी पूरा पोटेंशियल रखता है मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का। तीसरे कॉइन की बात करता हूँ Ondo 0.9 डॉलर के आसपास अगर ये मिल रहा है तो एक अच्छी एंट्री का मौका दे रहा है। 1.1 इसका इमीडिएट टारगेट हो सकता है, यानी कि 15 से 20% इस महीने में देके जा सकता है। ये भी पूरा पोटेंशियल रखता है मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का। चौथे कॉइन की बात करता हूँ वो है sui, 0.68 डॉलर के आसपास चल रहा है। अगर इमीडिएट रेजिस्टेंस या टारगेट की बात करता हूँ 0.8 से लेकर 0.95 इसके टारगेट हो सकते हैं, लेकिन पूरा पोटेंशियल ये भी रखता है मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का। कोशिश कीजिएगा अगर पार्ट में एंट्री लेने की, अगर यहाँ पर मिल रहे हैं तो एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है जितने भी कॉइन मैं बता रहा हूँ, और एक एंट्री 5 से 10% टूट जाए और उस लेवल पे आप एंट्री बना सकते हो। आखिरी कॉइन है इम्यूटेबल एक्स, imx 1.3 डॉलर के आसपास मिल रहा है। एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है और एक एंट्री 1.15 डॉलर के आसपास मिल जाए तो छोड़िएगा मत। बाकी दोस्तों अगर इसके टारगेट की बात करता हूँ तो 1.8 से लेकर 2.3 डॉलर ये कभी भी आपको देखे जा सकता है। और ये सारे कॉइन जो मैंने आपके साथ शेयर करे हैं अगस्त में तो अच्छा करते देख ही सकते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि कहीं ना कहीं बॉटम सा है, क्योंकि FOMC की अगर मैं डाटा को कैलकुलेट करता हूं तो FOMC की जब भी मीटिंग हुई है इस साल के अंदर bitcoin करेक्ट करता है और उसके बाद में यहाँ पर वो बॉटम बनता है और फिर वो पीक करता है। तो उम्मीद है इस बार भी हिस्ट्री रिपीट होगी और यहाँ पर आप समझ लीजिए हम एक बॉटम देख रहे हैं फिलहाल, जो कि 63 या बुरे हालात में 61,000 डॉलर्स तक हो सकता है और वहाँ से बाउंस बैक करता है तो ये सारे कॉइन्स आपको अच्छा करते दिख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ट्विटर Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया उसी से कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश करें, उससे भी आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।